Caretaker 2 के पहले एपिसोड का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पिछले एपिसोड में हमने देखा कि शनाया अश्विन के घर पर आती है और अब आगे शनाया को देखकर अश्विन की माँ इतनी खुश हो जाती है कि जैसे उसकी बेटी पहली बार ससुराल से आई हो। उसकी खुशी का ये भी कारण हो सकता है कि वो अश्विन की पोटी निकाल कर थक गई हो। शायद शनाया से दुनिया भर की बातें करके वो मेन मुद्दे पर आती है और अपने मरीज बेटे को दिखाती है। माँ जी का टेंशन भरा चेहरा देखकर शनाया बोलती है कि माँ जी सब ठीक हो जाएगा, मैं जो आई हूँ। शनाया की ये बात सुनकर माँ जी को हौसला आता है और वो शनाया का कुछ ज्यादा ही लाड करने लगता है। शनाया आते ही अपनी शहनाई बजाने लगती है, मतलब अपने काम का जलवा दिखाने लगती है। दिन पर दिन बीतते जाते हैं। अश्विन का ख्याल रखते रखते शनाया अश्विन के इतने करीब आने लगती है कि अनजाने में उसके कुछ नॉनसेंस टच भी होते हैं ये वाले, लेकिन अश्विन को नो सेंस। अगर अश्विन को सेंस होता तो वो शनाया को जगह पे लिटा देता, लेकिन कुछ दिन बाद अश्विन में कुछ कुछ हलचल होने लगती है। वो अब उठ के बैठ सकता है। अपनी मेहनत का फल देखकर शनाया खुश होने लगती है, लेकिन हलकट अश्विन के मन में कुछ और ही होता है। वो शनाया के साथ कालाकांडी करने के सपने देखने लगता है और आखिरकार एक दिन वो शनाया का चुम्मा लेता है। अश्विन को दो मिनट का चुम्मा देखने के बाद वो भागकर दूसरे कमरे में आके खुद को कोसने लगती है कि कंट्रोल शनाया कंट्रोल, नहीं तो ये अश्विन एक दिन मेरी मार कर ही छोड़ देगा। ऐसा खुद से बोलकर वो अश्विन के साथ डिस्टेंस बनाने का सोचती है। लेकिन रात को अश्विन शनाया के बगैर खाना नहीं खाता। सोते समय बिस्तर पर भी वो तड़पने लगता है। अश्विन की यह हालत देखकर शनाया टेंशन में आती है। उसकी हालत फिर से ना बिगड़े इसलिए वो अश्विन के साथ रोमांस करने का फैसला ले और दूसरे दिन से ही शनाया और अश्विन के बैट और बॉल एक दूसरे के साथ खेलने लगते हैं। कुछ दिन बाद अश्विन पूरी तरह से ठीक हो जाता है। अश्विन को पूरा ठीक देखकर डॉक्टर और अश्विन की माँ शनाया पर खुश होते हैं। वो दो दोनों मिलकर शनाया की लाल करने लगते हैं। तारीफ के बाद शनाया और अश्विन में एक अलग सा टेंशन तैयार होता है, क्योंकि अश्विन ठीक हो गया मतलब शनाया को अब जाना पड़ेगा, इसलिए वो दोनों भी नाराज होते हैं। अगले दिन शनाया जाने लगती है। अश्विन उसे रोकने की कोशिश करता है तो शनाया उसे बोलती है कि पगले रो मत, मुझे अब दूसरे किसी अश्विन के पास जाना पड़ेगा, तुम अब ठीक हो गए हो, अब उसे हाथ से काम चलाओ, मैं चली। ऐसा बोलकर शनाया रोते रोते जाने लगती है। अश्विन भी उसे रोते रोते अलविदा करता है और घर में आकर खूब रोता है। जब वो दरवाजा बंद करने लगता है तब वो शनाया को अपने सामने पाता है। दोनों एक दूसरे के देखकर इतना खुश होते हैं कि पल भर में ही वो गले मिलते हैं और एक जबरदस्त केयर टेकिंग के साथ कहानी खत्म हो जाती है। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर comment कीजिए और ऐसी कहानियां देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। एंजॉय।